गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में सातवाहन शासक गौतमीपुत्र शातकर्णी एवं वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, मगध महाजनपद था, इसमें जो मौर्य वंश था, सबसे पहले जो सबसे शक्तिशाली शासक थे वो मौर्य वंश के थे। वहाँ से राजनीतिक जो एकता है, अर्थात जहाँ से साम्राज्य स्थापना होती है भारत में। और फिर आपका आता है मौर्यों के बाद शुंग आते हैं, कण्व आते हैं और फिर कण्वों के बाद सातवाहन आते हैं। ठीक है, तो देखिएगा सातवाहन वंश है, इसका संस्थापक सिमुक था। इसने कण्व वंश के अंतिम शासक सुशर्मा की हत्या करके सातवाहन वंश की स्थापना की थी। ठीक है, अब इसमें जो शक्तिशाली शासक हुए हैं गौतमी पुत्र शातकर्णी और वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी, इन सब के बारे में हम इस वीडियो में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो एक तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको इतिहास विषय से संबंधित जो भी एग्जाम होते हैं उनसे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके। नोटिफिकेशन मिल आपको, आप बेल आइकन दबाइए, आपको नए नोटिफिकेशन मिलेंगे और नए नए वीडियोज़ आप प्राप्त कर सकेंगे। तो आप लोगों से हमारी फिर से एक बार रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं सातवाहन शासक गौतमी पुत्र शातकर्णी। गौतमी पुत्र शातकर्णी जो 106 से 130 ईस्वी में शासक रहा, यह सातवाहन वंश का तेईसवां शासक था। यह सातवाहन शासकों में सबसे महान शासक था। इसका पिता शिवस्वाति एवं माता गौतमी बलश्री थे। गौतमी पुत्र शातकर्णी ने शासकों के नाम के साथ अपनी माताओं के नाम का उल्लेख करना प्रारंभ किया था। गौतमी पुत्र शातकर्णी के समय को सातवाहनों का पुनरुद्धार का काल कहा गया है। सातवाहनों ने इसके काल में पुनः अपनी खोई हुई शक्ति एवं प्रतिष्ठा प्राप्त की थी। गौतमी पुत्र शातकर्णी ने नासिक के समीप वेणाकटक नगर बसाया। इसकी उपलब्धियों का वर्णन गौतमी बलश्री के नासिक अभिलेख में मिलता है। गौतमी पुत्र शातकर्णी ने नासिक के समीप वेणाकटक नगर बसाया। इसकी उपलब्धियों का वर्णन गौतमी बलश्री के नासिक अभिलेख में मिलता है। गौतमी पुत्र शातकर्णी ने शक शासक नहपान को पराजित किया। इसकी पुष्टि नासिक के समीप जोगलथंबी से प्राप्त चांदी के सिक्कों से होती है, जिन्हें पुनः ढाला गया है और जिनके एक तरफ नहपान का और दूसरी तरफ गौतमी पुत्र शातकर्णी का नाम मिलता है। नासिक अभिलेख में गौतमी पुत्र दावा करता है कि उसके घोड़े दो समुद्रों का पानी पीते हैं। बंगाल से लेकर अरब सागर तक विस्तार इसका था। इसकी धार्मिक नीति, तो गौतमी पुत्र शातकर्णी ब्राह्मण धर्म का अनुयायी था, लेकिन उसने अन्य धर्मों को भी संरक्षण दिया। इसने बौद्ध भिक्षुओं को अजकालमीय महाराष्ट्र तथा करजक महाराष्ट्र जैसे क्षेत्र प्रदान किए थे। अजकालकीय और करजक जैसे क्षेत्र है वो ब्राह्मण बौद्ध भिक्षुओं को दान दिए थे। गौतमी पुत्र शातकर्णी को नासिक प्रशस्ति में वेदों का आश्रय अर्थात आगमान, नीलय तथा अद्वितीय ब्राह्मण, एक ब्राह्मण कहा गया है। उसे द्विजों तथा द्विजेतर जातियों के कुलों का वर्धन करने वाला द्विजावरकुटुब विवधन कहा गया है। गौतमी पुत्र शातकर्णी का शासन प्रबंध। गौतमी पुत्र शातकर्णी के शासनकाल की तिथि के बारे में मतभेद है। नहपान के जुन्नार लेख से पता चलता है कि वह 124 ईस्वी में महाराष्ट्र पर शासन कर रहा था। गौतमी पुत्र के नासिक अभिलेख से पता चलता है कि उसने अपने राज्यारोहण के अठारहवें वर्ष नहपान से महाराष्ट्र को जीता था। अतः उसका राज्यारोहण 124 माइनस अठारह अर्थात 106 ईस्वी के लगभग हुआ होगा। गौतमी पुत्र शातकर्णी के शासन के चौबीसवें वर्ष का दूसरा लेख नासिक से मिला है, जिससे स्पष्ट होता है कि उसने कम से कम 24 वर्षों तक शासन किया होगा। अतः हम उसका शासनकाल 106 से ईस्वी से 130 ईस्वी तक मान सकते हैं। अब देखिएगा वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी। तो वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी है, ये 130 से एक सौ चौवन ईस्वी में शासक बना था। ये गौतमी पुत्र शातकर्णी का पुत्र था। पुराणों में इसे पुलोमा कहा गया है। यूनानी इतिहासकार टोलेमी ने ज्योग्राफी में सीरो पेरिमेओस कहा है। इसके साथ ही टोलेमी ने पुलुमावी को ओजैन अर्थात उज्जैन का शासक भी माना है। पुलुमावी कार्दमक शक कार्दमक शक वंशी दो शासकों चष्टन तथा रुद्रदामन का समकालीन था। वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी की उपलब्धियों का वर्णन कान्हेरी अभिलेख जो महाराष्ट्र से मिला है से मिलता है, जिसमें वह दावा करता है कि शक शासक रुद्रदामन को पराजित कर उसकी पुत्री से विवाह किया। वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी के समय अमरावती स्तूप का निर्माण हुआ। अमरावती से प्राप्त अभिलेख में एकमात्र सातवाहन शासक के रूप में वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी का उल्लेख मिलता है। महाक्षत्रप रुद्रदामन अपने गिरनार लेख में दक्षिणापथ के स्वामी शातकर्णी को दो बार पराजित करने का दावा करता है। यह राजा पुलुमावी ही था। पुलुमावी अकेला ही एक शासक है जिसका अमरावती से प्राप्त एक लेख में हुआ है, जिसका उल्लेख अमरावती से प्राप्त एक लेख में हुआ है। पुलुमावी को दक्षिणा पथेश्वर भी कहा गया है। तो दक्षिणा पथेश्वर किसको कहा गया है? वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी को।
इतिहासकारों का मानना है कि इसी शासक के समय में सातवाहनों ने आंध्र क्षेत्र को जीता था, अतः इसे आंध्र क्षेत्र का प्रथम सातवाहन शासक कहा है। इससे पहले किसी सातवाहनों ने इस क्षेत्र को नहीं जीता था। ठीक है, आंध्र क्षेत्र को किसी ने भी नहीं जीता नहीं जीता था, यह वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी ने जीता था। कुछ सिक्कों पर दो पतवारों वाली नाव का चित्र मिलता है। यह चित्र सातवाहनों की नौसेना के पर्याप्त विकसित होने का प्रमाण देता है। तो देखिएगा, इस इस वाले वीडियो में हमने गौतमी पुत्र शातकर्णी और वासिष्ठीपुत्र पुलुमावी के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियोज में हम आपको और भी नई नई जानकारी सातवाहनों के बारे में बताएंगे। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।